इस्लामिक स्टेट के खुरासान मॉड्यूल का सरगना गौस मोहम्मद खान कानपुर से गरफतार कर लिया गया है इसके साथ ही MP ट्रेन ब्लास्ट की जाँच में IS के शामिल होने के सबूत भी मिले है आपको बता दें कि मंगलवार को लखनाओ एंकाउंटर में UP ATS ने सैफुला नाम के आतंकी को मार गिराया था लेकिन सैफुला जिस गुरूप का सदस्य था उसके सरगना गौस मोहमद खान की तलाश जारी थी जिसके बाद पुलिस ने बड़ी काम्याबी हासिल करते हुए इसे भी पकड़ लिया गुरूप का मुग्या जीएम खान कानपूर का ही रहने वाला है और एयर फोर्स में भी काम कर चुका है लगनों में एंकाउंटर के बाद दो फरार आतंकियों के दिल्ली पहुचने की आशंका के चलते रासधानी में अलट जारी कर दिया गया है दिल्ली एंसियार में सुरक्षा कड़ी कर दी गई है ब्रसपतिवार से संसत शुरू हो गया है हूली करीब है ऐसे में संसत के अलावा भीडबार वाले इलाकों बजारों समेत सभी एहम जगहों पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है पुलिस के साथ स्पेशल सेल भी पहनी नजर बनाए हुए है देश के बाकिश शहरों में भी सुरक्षा अजंसिया हाई अलर्ट पर है कर दो